भोपाल एसटीएफ की टीम ने आज तड़के झल्लार पुलिस की मदद से अवैध हथियार लेकर जा रहे तीन युवकों को धर दबोचा है। आरोपी झल्लार बस स्टैंड के नजदीक मारुति वैन में छुपने का प्रयास कर रहे थे, तभी पुलिस ने दबोच लिया। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक तीन अज्ञात युवक मारुति वैन से महाराष्ट्र की तरफ जा रहे थे, जिसकी सूचना भोपाल एसटीएफ के पास थी। जाकर बताते हैं कि भोपाल एसटीएफ की टीम आरोपियों के पीछे होशंगाबाद से लगी हुई थी। पुलिस की भनक लगते ही आरोपी झल्लार शराब दुकान के पास मारुति वैन में छुपने का प्रयास कर रहे थे। पुलिस टीम द्वारा आरोपियों को झल्लार थाना लाकर तलाशी ली गई, जिसमें इनके पास से 18 पिस्टल जब्त की गई है। एडिशनल एसपी नीरज सोनी ने बताया कि भोपाल एसटीएफ की टीम को जानकारी मिली थी कि वैन में कुछ संदिग्ध हथियार लेकर जा रहे हैं। मारुति वैन का पीछा करते हुए झल्लार के पास उन्हें धर दबोचा गया। होशंगाबाद से बैतूल तक 110 किलोमीटर एसटीएफ को खूब चकमा दिया, वे उनके हाथ नहीं लगी। इसके बाद वैन चालक ने वाहन झल्लार की ओर मोड़ दिया। यहाँ एसटीएफ की टीम ने स्थानीय पुलिस के सहारे वैन में सवार तीन युवकों को दबोच लिया। एसटीएफ ने प्राथमिक पूछताछ के बाद आरोपियों को अपने साथ भोपाल ले गई। जब न्यूज़ 21 की टीम झल्लार थाना टीआई दीपक परासर से इस मामले में बात की तो उन्होंने जानकारी और बाइट देने से इनकार कर दिया।